नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं MSP Creators Hub. आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे राजस्थान के एक और प्रमुख शहर alwar की। alwar भारत के राजस्थान राज्य का एक नगर है। alwar नगर दिल्ली से 150 किलोमीटर और जयपुर से भी करीब 150 किलोमीटर है। यह भारत के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में आता है। वह राजस्थान में alwar जिले का प्रशासनिक मुख्यालय भी है। alwar कई किलों, झीलों, हेरिटेज हवेलियों और प्राकृतिक भंडार के स्थान का केंद्र माना जाता है। यह नगर राजस्थान के जयपुर अंचल के अंतर्गत आता है। दिल्ली के निकट होने के कारण ये राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में भी आता है। राजस्थान की राजधानी जयपुर से करीब 160 किलोमीटर की दूरी पर alwar है। alwar अरावली पहाड़ियों के मध्य बसा हुआ है। 1775 में इसे alwar रजवाड़े की राजधानी बनाया गया था। वर्तमान में alwar राजस्थान का महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर है और आठवां बड़ा नगर है। alwar को राजस्थान का सिंहद्वार भी कहते हैं। alwar यादव बाहुल्य जिला है। मत्स्य प्रदेश अथवा alwar का राठ क्षेत्र पूरे जिले में अपना अलग ही प्रभाव रखता है। राठ के बारे में एक बात कही जाती है, राठ ना नवे ना राठ मने, अर्थात राठ ना तो झुकाने से झुकता है और ना मनाने से मानता है। राठ क्षेत्र अपनी मर्जी से चलता है। alwar एक ऐतिहासिक नगर है और इस क्षेत्र का इतिहास महाभारत से भी अधिक पुराना है, लेकिन महाभारत काल से इसका क्रमिक इतिहास प्राप्त होता है। महाभारत युद्ध से पूर्व यहाँ राजा विराट के पिता वेणु ने मत्स्यपुरी नामक नगर बसाया था, उसे अपनी राजधानी बनाया। राजा विराट ने अपने पिता की मृत्यु हो जाने के बाद मत्स्यपुरी से 35 मील पश्चिम में विराट नामक नगर बसाकर इस प्रदेश की राजधानी बनाया। इसी विराट नगरी से लगभग 30 मील पूर्व की ओर स्थित पर्वतमालाओं के मध्य सरिस्का में पांडवों ने अज्ञातवास के समय निवास किया था। तीसरी शताब्दी के आसपास यहाँ गुर्जर प्रतिहार वंशीय क्षत्रियों का अधिकार हो गया। इसी क्षेत्र में राजा बादराज ने मत्स्यपुरी से 3 मील पश्चिम एक नगर अथवा एक गढ़ बनवाया। वर्तमान राजगढ़ दुर्ग के पूर्व की ओर इस पुराने नगर के चिन्ह अब दृष्टिगत हैं। पांचवीं शताब्दी के आसपास इस प्रदेश के पश्चिमोत्तरीय भाग पर राजा ईसर चौहान के पुत्र राजा उमादत्त के छोटे भाई मोरध्वज का राज्य था, जो सम्राट पृथ्वीराज से 34 पीढ़ी पूर्व हुआ था। इसी की राजधानी मोर नगरी थी, जो उस समय साबी नदी के किनारे बहुत दूर तक बसी हुई थी। इस बस्ती के प्राचीन चिन्ह नदी के कटाव पर अब भी पाए जाते हैं। छठी शताब्दी में इस प्रदेश के उत्तरी भाग पर भाटी क्षत्रियों का अधिकार था। राजौरगढ़ के शिलालेख से पता चलता है कि सन नौ सौ में इस प्रदेश पर गुर्जर प्रतिहार वंशीय सावर के पुत्र मथन देव का अधिकार था, जो कन्नौज के भट्टारक राजा परमेश्वर क्षितिपाल देव के द्वितीय पुत्र थे। विजयपाल देव का सामंत था। इसकी राजधानी राजपुर थी। तेरहवीं शताब्दी से पूर्व अजमेर के राजा बिसलदेव चौहान ने राजा महेश निकुंभ के वंशज मंगल निकुंभ को हराकर यह प्रदेश संबंध स्थापित किया था। सन 1205 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने चौहानों से देश छीनकर पुनः निकुंभ राजपूतों को दे दिया। एक जून 1740 को मोहब्बत सिंह की रानी बख्त कुंवर ने एक पुत्र को जन्म दिया, जिसका नाम प्रताप सिंह रखा गया। इसके पश्चात सन 1756 में मोहब्बत सिंह बखाड़े के युद्ध में जयपुर राज्य की ओर से लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हो गया। राजगढ़ में उसकी विख्यात छतरी बनी हुई है। मोहब्बत सिंह की मृत्यु के बाद उसके पुत्र प्रताप सिंह ने 1775 में अलवर राज्य की स्थापना की। पूरे अलवर को एक दिन में अच्छे से देखा जा सकता है, लेकिन इसका अर्थ ये बिल्कुल नहीं है कि अलवर में देखने लायक कुछ नहीं है। अलवर ऐतिहासिक इमारतों से भरा पड़ा है। यह दीगर बात है कि इन इमारतों के उत्थान के लिए कुछ काम नहीं हो रहा है, लेकिन अलवर में घूमने लायक जगहों में फतेहगंज गुंबद, पुरजन विहार और ऐसे ही भानगढ़ का किला, कंपनी बाग, सिटी पैलेस, विजय मंदिर झील, बाला किला, जयसमंद झील, सिली सेठ झील, कुंडला, झिलमिल देय झील जैसी अनेकों अनेक जगह हैं घूमने लायक। लेकिन इन सबको देखने के लिए अलवर में रुकना ज़रूरी है। अलवर में स्थित भानगढ़ का किला विश्व प्रसिद्ध है। दूर दूर से लोग इसे देखने आते हैं। भारत की सबसे डरावनी जगहों में से भानगढ़ का किला एक है। यहाँ पर मान्यताओं के अनुसार रात के अंदर जाने से मृत्यु तक हो सकती है, इसलिए सरकार के द्वारा ही यहाँ पर रात में ना जाने का बोर्ड लगा दिया गया है। आप और हम सभी जानते हैं कि भारत देश विविधताओं का देश है। भारत के अंदर इतनी कहानियाँ छुपी हुई हैं, भारत के अंदर इतनी बातें, इतनी किंवदंतियाँ, इतनी जगहें हैं कि हमें वीडियोस बनाने के लिए और कुछ देखने की ज़रूरत ही नहीं है। पूरा इतिहास या पूरा भूगोल अगर हम समेटने बैठें तो भी हमारी पूरी ज़िंदगी खप जाएगी, लेकिन वीडियोस कभी ख़त्म नहीं होंगे। भारत के सभी हिस्सों, भारत के सभी ज़िलों और ज़िलों के अंदर बसे अलग-अलग नगरों पर वीडियोस लगातार आती रहेंगी। आप अपने आसपास की जगहों के बारे में कमेंट के अंदर ज़रूर लिखिए। ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक कीजिएगा और के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। वीडियोस के अंदर कोई भी सुधार के सुझाव हो तो बेझिझक कमेंट के अंदर लिख दीजिए और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए MSP Creators Hub को अभी सब्सक्राइब कीजिए।